इसका मतलब क्या होता है मैंने देखा अब दस्री के परिच्छा भी से नहीं करना तो उसको एक अच्छे टीचर से बात करना चाहिए जो उसके मितलब जो भी प्रावब अच्छे रिसोर्सेस हैं तो यह यह चीज होती है और हो सकता है वो करवादे इस साथ आप उसका नौलेज जरूर ले लीजिए क्योंकि नौलेज की आज की जमान में वैल्यू को यह ड्रॉप लिया है तो बहुत ही मानदार इसे पढ़ना देखो एक विटा क्योंकि आपने एक साथ करने हलो दोस्तों स्वावगत ही श्टाइट आज वीडियो में आज के इस वीडियो में हम देखने की किस तरीके से आपको अगर मदद की जुरूरत है तो आपको जुरूर मतुत मागने चाहिए इसका मतलब क्या होता है मैंने देखा है अभी दर्स्री की परिच्छा हुई गोड़ एक्साम आगी परिच्छा हुई बच्चे को आगे की परवा हुने लग जाती है उसको आज तर बज़े से मलब 11 में कौन सा सिंजेक चाहिए 12 के बार की स्कॉलेज में जाना है कौन सी परिच्छा दिये उसने और उसमें कैसे प्रेंग उसकी लग लिए तो उसको कौन सा क्वालेज में जाए तो यहाँ पर बच्चे परिशाम उना है उसको कोई एक अच्छे गुरू के आपास जाना चाहिए कि वह सारा जो भी उसका प्रॉब्लम है वह बताए और उसको सॉलिसन उसको मिल जाए जैसे कि अगर 10 पास है और कहीं बार ऐसा होता है कि उसको PCM में उसके मार्क से अच्छे आरे पर उसको PCM नहीं करना तो उसको एक अच्छे टीचर से बात करना चाहिए जो उसकी मतलब जो भी प्रॉब्लम है उसको सॉल कर पाएगा यहां पे अगर आप चुप रहे तो समझ लो लाइफ को आगे की लाइफ को बड़ कठीन बना रहे हैं मान लो की आप PCM में बहुत अच्छे हैं आप PCM में अच्छे हैं और PCB आपको चाहिए बात को समझ आपके पास करे चुकिए हैं PCB चाहिए और PCM में आपकी स्कोर अच्छे आ रहे हैं तो क्या होगा? आपको टीचर बोलेगे, PCM में जाओ PCM में जाओ ले लोगे admission और फिर PCM में जब 11th कब गुरा पोर्ट हो जाएगा 12th में बीच में आपको realize होगा कि नहीं मैं अपने मन की चीज नहीं कर रहा हूँ इसमें मेना आगे उतना अच्छा स्वोपनी है जितना अच्छा मैंने सोचा था कि अगर PCV लूगा तो यहां पर आप confused हो ठेके तो आभी MOCA है 10th के exam बस हतमी हो गए है लगपग तो अगर आपके आखरी पेपर जैसी होता है मैं 10th की बात भी कर रहा हूँ 12th की बात भी कर रहा हूँ 12th के बात तो अच्छा confused होता है कि मुझे अच्छा quality मिल रहा है क्या मैं एक साल का drop ले किसी अच्छे teacher के पात जाओ जो आपको अच्छे ज़रे guide कर सके यहां पर अच्छे teacher का मतलब यह नहीं है कि कोई बड़े coaching के संस्था के पास चलेगा है यहां पर आप किसी बड़ी संस्था में चलेगा हो आपके पूछ रहे हो कि मैं आगे क्या गहूँ एक साल का drop लेना resources है तो यह चीज होती है और हो सकता है वो करा देगा पर आप उस teacher के पास जाओ जो आपको अच्छे से guide करे कि नहीं देख एक साल का मतलब क्या होता है और एक साल पीछे जाएगा तो तेरे पास तेरे सारी problem और create होगी तू हमेशा negative भी सो सकता है और उसी एक साल के अंदर और हो सकता है कि फिर से तेरा कोई competitive exammen नहीं निकले तो ऐसे problem में आपको एक ऐसे teacher के आपस जाना चाहिए जो सही में आपको guide कर पाएगा देखो आज के जमाने में क्या है आप किसी भी अच्छे college से आप degree ले सकते हैं आपके आसपास भी कोई ऐसा college जरूर होगा जहां से आ क्योंकि knowledge के आज के जमान में value हो आपको यह नहीं पूछेगा कि किस university से आपने पढ़ाई की आपसे यह पूछेगा कि आपने post degree की तो वह कोई सा भी college हो सकता है आप एक छोटे college से भी करते हैं वहाँ पर आगर आपको सारे साही चीचे मिल रही है और आपको लग रहा है कि family support ने कर पा रही है कि नहीं है हम अच्छे college मिनी डाल सकते आपको तो मतलब जबर जस्ती दी को बोले अपने parents को कि नहीं मुझे दोसी को ले जाना मेरा दोस जा रहा है और वो आई-टी उसका निकल गया तो मुझे भी वही जाना है मुझे एक साल का ड्रोप चाहिए देख आपके पर pressurize करने वाले कि आप कमाओ तो ऐसे बच्चे को अपने parents की पास सुन लेनी चाहिए हो एक अच्छे टीचर के पास जाके उससे सारी प्रॉब्लम शेयर करना है चाहिए कि देखे मैं फैबली की प्रॉब्लम ऐसी है अगर एक साल का ड्रोप लेता हूँ तो मेरे तर फैबली वाले के परषान हो जाएं कि वो एक साल फिर ये सुचे हैं के एक साल डीले हो गया उनकी हैल्प जो मिलने वाले थे एक बच्चे से वो नहीं मिल पार एक तो यहां पर एक साल का ड्रोप ले रहे हो तो प्लीस अच्छे से अपना आपको कुझवेंस कर लो कि न इसा नहीं कि अब ही मतलब एक महिन वाप इससे पास आगा एक्जाम के तो नहीं अब मैं पढ़ना सुरू करूँ अगर एक साल का ड्रॉप लिया है तो बहुत इमांदार इससे पढ़ना के पूलता है क्योंकि आपने एक साल तक अपके सबको कन्वेंस किया है तो एक साल तो खुद को भी कन्वेंस करूँ कि अगर इस साल में अच्छे से मेनत कर लिए तभी मेरा अच्छा जाए ठीक है और जो आप सब्जेक्ट आप खुद चाहते हो कि यह सब्जेक्ट मुझे मिले ऐसे किसी टीचर से मिलो जिसका वो सब्जेक्ट हो तो जादा डीटेल में आपको चीज़े बता पायागा और आपको जो बनना है उस जादा सजादा इन्फोर्मेशन लो उस वारे में और इस इस चीज़ को लेना जो अभी 10 वी की एक्जाम हुई है रिजल्ट आई जाएंगे फिर ऐसा बार वी का भी एक्जाम हो चुका है फिर रिजल्ट भी आएंगे तो जब तक कि जो इस पैन है उसमें ना कंफर्म कर लो अपने आपको क्या आगे करना क्या है ठेक है और अगर कर लिया तो सही में बदा रहा हूँ लाइफ बहुत अच्छे स्पिक लेगी और बहुत ये अच्छा सक्सेस भी आप पाएगे थैंक्यू सो मुच